नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज जो हम लोग टॉपिक देखने जा रहे हैं, इस टॉपिक का नाम है कुछ मैं विश्व की कुछ प्रमुख नदियाँ करा रहा हूँ। इसको आपको एटलस से भी देखना होगा, यहाँ पर मैं आपको वो एटलस भी दिखाऊँगा, ठीक है। तो ये यूपीएससी और पीसीएस दोनों एग्जामों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं जर्मनी से। जर्मनी में हमें तीन मेन नदियाँ पढ़नी है। आप एटलस में देखोगे तो ये तीनों ही नदियाँ जिनकी हम लोग बात करने जा रहे हैं, तीनों ही उत्तरी सागर में जाकर गिरती हैं। पहली जो इंपॉर्टेंट नदी है वो है राइन नदी। आप जर्मनी में सबको पता है कि वहाँ पर एक ब्लैक फॉरेस्ट है, तो इस जर्मनी में ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत से निकलती है राइन नदी, ठीक है। ये ब्लैक फॉरेस्ट और एक और पर्वत है वहाँ पर, वास जेस पर्वत, इनके बीच से बहती हैं। आपको यहाँ पर इमेज में दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। फिर ये नीदरलैंड में प्रवेश करके उत्तरी सागर में गिर जाती है। तो देख रहे हैं ये कहाँ तक जा रही है, फिर नीदरलैंड में जा रही है, उसके बाद उत्तरी सागर में गिर जा रही है। याद रखना यहाँ पर, यहाँ पर ये नदी नीदरलैंड में उत्तरी सागर में प्रवेश करती है। वहीं पर एक रॉटरडम पोर्ट है या बंदरगाह है। ये पूरे यूरोप का सबसे बड़ा और व्यस्त बंदरगाह माना जाता है। यहीं से राइन नदी पर आंतरिक जल परिवहन भी होता है, ठीक है। राइन नदी की एक सहायक नदी है जिसको कहते हैं रूर नदी, ठीक है। रूर नदी के बेसिन में कोयले का बहुत बड़ा भंडार है, जिसे रूर बेसिन या रूर प्रदेश कहते हैं। ये जर्मनी का काला प्रदेश या जर्मनी का रूर प्रदेश भी कहलाता है। इसे यूरोप का इंडस्ट्रियल हार्ट भी कहते हैं या औद्योगिक हृदय के नाम से भी जानते हैं। अब दूसरी जो नदी है वो है एल्ब नदी। एल्ब नदी बहुत फेमस शहर है, इस नदी किनारे बना बसा हुआ, इसका नाम है हैमबर्ग। तो आपको हैमबर्ग याद रखना है, ठीक है। अब जो एक और इंपॉर्टेंट नदी है तीसरी, वो है ओडर नदी। ये जर्मनी में आप देखेंगे नदी एक काला सागर में जाके गिरती है, तो देखिएगा एक काला सागर को ध्यान से देखें आप। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट एक और नदी और है जर्मनी में राइन के बाद, वो है डैन्यूब नदी। ये भी वहीं से निकलती है जहाँ से राइन नदी निकल रही थी, मतलब ब्लैक फॉरेस्ट से ही निकलती है। और यूरोप की पांच राजधानियों से होते हुए ये काला सागर में जाके गिरती है। आपके लिए इंपॉर्टेंट काम है कि आपको पांचों राजधानियों को अपनी नोटबुक में नोट करना है कि जहां से डैन्यूब नदी बह रही है, ठीक है। ये मैं आपको नहीं बताने जा रहा। फिर हम लोग बात करेंगे फ्रांस की। फ्रांस में हम लोग एक ही नदी को देखेंगे, सीन नदी। फ्रांस की राजधानी पेरिस इसी नदी के किनारे है। ये नदी इंग्लिश चैनल में जाकर गिरती है, तो आप इंग्लिश चैनल देख लीजिए ध्यान से। इसके बाद आपको इटली पे चलना है। इटली में हम लोग दो नदियां देखेंगे, पो नदी और टाइबर नदी। पो नदी को देखेंगे तो एल्प्स पर्वत से निकलती है और इटली के पूर्व में ये एड्रियाटिक सागर में जाके गिरती है। तो एड्रियाटिक सी को आप देखिए मेंशन करिए वहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आप इमेज में देख रहे होंगे पो नदी की जो घाटी है, जो वैली है, वो एक मैदानी क्षेत्र है और इसे लोम्बार्डी का मैदान कहा जाता है। लोम्बार्डी के मैदान पूरे यूरोप में सबसे ज़्यादा राइस प्रोडक्शन करने वाला क्षेत्र है, सबसे ज़्यादा चावल उत्पादन करने वाला क्षेत्र माना जाता है।
नेक्स्ट हम लोग जानेंगे टाइबर नदी को। इटली की राजधानी रोम टाइबर नदी के किनारे बसा है, इसलिए टाइबर नदी बड़े इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग देखेंगे रूस। रूस में हम लोग देखेंगे तीन मेन नदियाँ। सबसे पहले देखेंगे हम लोग बोल्गा रिवर को। बोल्गा रिवर यूरोप की सबसे लंबी नदी है और ये बोल्गाई पर्वत से निकलती है और ये कैस्पियन सागर में जाके गिर जाती है। एक इंपॉर्टेंट शहर है रूस का, उसका नाम है वोल्गोग्राद। ये सिटी इसी नदी के किनारे बसी है। इस रिवर वैली में तेल मिलता है और यहीं पर इस शहर में, जहां हमने बताया था आपको वोल्गोग्राद शहर में, यहाँ पर तेल की रिफाइनरी है, तेल शोधन होता है। अब हम लोग बात करेंगे यूराल नदी की। अगर हम यूराल नदी को देखें तो ध्यान से देखिएगा, ये नदी यूराल पर्वत से निकलती है और कैस्पियन सी में जाकर गिर जाती है। डॉन नदी, एक और नदी है डॉन नदी। ये डॉन है, डी ओ एन डॉन नदी। ये नदी रूस से निकलकर काला सागर में जा गिरती है। चूंकि आप जानते हैं रूस का, रूस के दो हिस्से हैं, एक हिस्सा एशिया में आता है, दूसरा यूरोप में आता है। जो हिस्सा रूस का एशिया में आता है उसे साइबेरिया कहते हैं। यहाँ पर तीन प्रमुख नदियाँ बहती हैं, वो आपको नाम याद रखना है साइबेरिया वाले में या एशिया वाले में, उसे कहते हैं ओव, एनेसी और लीना। ये तीनों ही नदियाँ आर्कटिक महासागर में जाकर गिरती हैं। और जबकि काला सागर में दो नदियाँ गिरती हैं, एक तो डैन्यूब जो जर्मनी से हम लोगों ने बात की थी, और रूस में एक नदी बहती है डॉन, ये जाके गिरती है। कैस्पियन सागर में भी दो नदियाँ गिरती हैं, एक तो बोल्गा जाके गिरती है यूरोप की सबसे लंबी नदी, और दूसरी गिरती है यूराल नदी। <clears throat> ठीक है, अब हम लोग देखेंगे इराक। इराक में हम लोग एक ही नदी को पढ़ेंगे, उसका नाम है तिग्रिस नदी, और इराक की राजधानी बगदाद इसी नदी के किनारे है। अब हम लोग मंगोलिया की बात करते हैं। आइए देखिए मंगोलिया मैप में। मंगोलिया में आपको दिखाई देगी आमूर नदी। <clears throat> आमूर नदी मंगोलिया से निकलती है और रूस और चीन का बॉर्डर बनाते हुए आगे बढ़ती है। अब आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे चीन में कुछ नदियां हैं, इनको आपको बहुत गहन तरीके से देखना है। एक पहले देखनी है होंगहो नदी। ये तिब्बत के पठार से निकलकर बोहाई की खाड़ी में गिरती है। इसे पीली रिवर भी कहते हैं क्योंकि ये लोएस के मैदान से होकर गुजरती है और यहाँ पर पीली मिट्टी पाई जाती है। तो होंगहो नदी आपको याद रखनी है। दूसरी नदी आप मैप में देखिए, यांगसी नदी। ये यांगसी नदी है, ये तिब्बत के पठार से निकलती है और चीन के पूर्व में ये पीले सागर में गिर जाती है। ये नदी एशिया की सबसे लंबी नदी मानी जाती है। अब हम लोग बात करेंगे मेकांग रिवर की। तिब्बत के पठार से ये भी निकलती है और दक्षिण पूर्व एशिया के पांच देश म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, कंबोडिया और वियतनाम से होकर बहती है। इसलिए इस नदी को दक्षिण पूर्व एशिया की गंगा भी कहते हैं। इसलिए और लास्ट में ये नदी दक्षिणी चीन सागर में गिरती है।
एक और नदी है जो चीन की इंपॉर्टेंट नदी है, इसे कहते हैं सालवीन नदी। नदियाँ तो बहुत हैं, बस हम लोग को इतना देखना है। सालवीन रिवर ये भी तिब्बत के पठार से निकलती है और चीन और उसके बाद म्यांमार में जाती है और बाद में मर्तवान की खाड़ी में गिरती है। यहाँ पर है मर्तवान की खाड़ी। अब हम लोग तो म्यांमार में हम लोग देखेंगे सिर्फ एक नदी, इरावती नदी। म्यांमार में हिमालय पर्वत को अराकान योमा कहा जाता है। यहीं से इरावती नदी निकलती है और मर्तवान की खाड़ी में गिर जाती है। इसे म्यांमार की जीवन रेखा भी कहा जाता है। अगर दोस्तों अपने पड़ोसी देश श्रीलंका की बात करें तो यहाँ पर हमें महावेली गंगा को याद रखना है। महावेली गंगा याद रखिएगा, श्रीलंका में बहती है। तो दोस्तों ये थे हमारे पड़ोसी देशों की कुछ इंपॉर्टेंट नदियाँ। यहाँ पर हमने नेपाल की नदियों की बात नहीं की, हम लोग उनकी भी बात करेंगे जब हम लोग भारत की नदियाँ पढ़ रहे होंगे तब हम लोग वहाँ पर नेपाल की नदियों को देखेंगे। फिलहाल इस तरह से आप इन नदियों को देखेंगे और इसको और भी ज़्यादा नदियों को देखना चाहते हैं, अमेरिका में देखना चाहते हैं या कहीं पर भी, तो आप क्या करेंगे, उन नदियों को मैप से ज़रूर देखेंगे। खैर बारी बारी से मैं आपको सब दिखाऊंगा, सब नदियां बताऊंगा, वो आप करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस चैनल को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार, जय हिंद।